प्रथम तकनीक है पेंडेंट झूला। पेंडेंट झूला को प्रयोग करने की स्थिति एवं आवश्यक सामान।
अगर बच्चा बोरवेल में गिरकर तल तक पहुंच गया है लेकिन होश में है, वह हमारे निर्देशों के पालन करने की स्थिति में है, तो पेंडेंट झूले की मदद से उसको कुछ ही मिनटों में बाहर निकाला जा सकता है। पेंडेंट झूला बनाने के लिए शीशम या अन्य कोई भी भारी और मजबूत लकड़ी चाहिए जिसे झूले का रूप दिया जा सके। ऐसा ही झूला मैं आपके सामने प्रदर्शित कर रहा हूं, जिसे हमने एक दोनों साइड स्टेप बना करके झूले का रूप दिया है। इस झूले में हमने दो मीटर लंबी पतली और मजबूत रस्सी लगाई है। इस झूले को तीन मिलीमीटर मोटे मल्टी स्ट्रेन स्टील वायर के द्वारा या पतली और मजबूत रस्सी बचाव कार्य के लिए प्रयोग में लाते हैं।
ये लकड़ी से बना साधारण झूले जैसा ही है। इसकी चौड़ाई तीन इंच एवं लंबाई बोरवेल के व्यास से दो इंच कम रखी जाती है ताकि बोरवेल के अंदर सीधा सीधा आ सके। झूले की उपयुक्तता जांचने के लिए झूले को बोरवेल के अंदर सीधा लटकाकर धीरे धीरे बोरवेल के अंदर बच्चे के पास तक पहुंचाते हैं। झूला बोरवेल की दीवारों से टकराना नहीं चाहिए। झूले के ऊपर किसी बच्चे को कुछ देर तक खड़ा कर झूले की मजबूती जांच सकते हैं। पतली डोरी से बंधे रबर बैंड की सहायता से झूले को ऊर्ध्वाधर स्थिति में लटकाकर धीरे धीरे बोरवेल के अंदर बच्चे के पैरों के पास तक पहुंचाते हैं। फिर रबर बैंड में बंधी डोरी को ऊपर खींचकर बाहर निकाल लेते हैं। ऊर्ध्वाधर झूला रबर बैंड से मुक्त होकर साधारण झूले के रूप में आ जाएगा। अब बच्चे को निर्देश देते हैं कि वो झूले के ऊपर खड़ा हो जाए और झूले की रस्सियों को दोनों हाथों से पकड़ ले, जैसा कि अक्सर बच्चे झूला झूलते समय करते हैं। सी सी टी वी या टॉर्च से देखकर निश्चित होने पर झूले को बिना झटका दिए ऊपर की तरफ खींचकर आराम से निकाल लेते हैं। झूले के साथ बोरवेल में फंसा बच्चा भी बाहर निकल आएगा।